नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्लास्टिक और थर्मोकोल के उत्पाद पर बैन लगेगा जुर्माना। केंद्र सरकार ने एक जुलाई से पूरे देश में सिंगल यूज प्लास्टिक से बने सामान पर बैन लगा दिया है। सिंगल यूज प्लास्टिक ऐसी वस्तु को कहते हैं जो प्लास्टिक से बनी होती है और जिन्हें एक बार इस्तेमाल के बाद फेंक दिया जाता है। पर्यावरण मंत्रालय की अधिसूचना के अनुसार 1 जुलाई 2022 से सिंगल यूज प्लास्टिक वस्तुओं का निर्माण, आयात, स्टॉक, वितरण, बिक्री और उपयोग पर प्रतिबंध है। बता दें इसके दायरे में पॉलीस्टाइनिन और विस्तारित पॉलीस्टाइरीन वस्तुएं भी आती है। Ranchi में नगर निगम एक सप्ताह तक जागरूकता अभियान चलाएगा। इसके बाद जांच अभियान की शुरुआत होगी। इस दौरान अगर किसी प्रतिष्ठान या दुकान में प्रतिबंधित पॉलीथीन मिलता है तो कार्रवाई की जाएगी। दुकानों से जुर्माना वसूला जाएगा। स्टॉक ज़्यादा पाया गया तो ऐसी दुकानों को सील भी किया जाएगा। झमाझम बारिश के साथ राज्य में मानसून फिर से सक्रिय हो गया है। राजधानी Ranchi समेत कई इलाकों में तेज बारिश हो रही है। पूरे Jharkhand में मानसून टर्फ का असर पर पड़ा है। इस बीच बंगाल की खाड़ी में भी निम्न दबाव वाला क्षेत्र बनने से पूरे Jharkhand में 4 जुलाई तक बारिश होने का अनुमान है। मौसम विभाग ने संथाल परगना सहित Ranchi, गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, जमशेदपुर में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की है। कई जिलों में बारिश शुरू भी हो गई है। अन्य इलाकों में हल्के व मध्य दर्जे की बारिश होगी। देवघर से कोलकाता के लिए इंडिगो फ्लाइट की बुकिंग शुरू। 12 जुलाई को देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन के दिन ही इंडिगो कोलकाता के लिए फ्लाइट सेवा शुरू कर देगी। इसके लिए बुकिंग शुरू हो गई है। देवघर से कोलकाता की पहली इंडिगो की फ्लाइट छिहत्तर सीटर की होगी। पीएम मोदी के उद्घाटन कार्यक्रम का समापन होने के बाद देवघर एयरपोर्ट से शाम चार बजे कोलकाता के लिए उड़ान भरेगी। बता दें इससे पहले तीन बजकर पैंतालीस मिनट देवघर एयरपोर्ट में इंडिगो की फ्लाइट का भव्य वाटर सैल्यूट किया जाएगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा वाटर सैल्यूट की तैयारी की जा रही है। राज्यपाल और सीएम ने महाप्रभु जगन्नाथ से खुशहाली की कामना की। Jharkhand की राजधानी Ranchi के धुरवा स्थित जगन्नाथ मंदिर में महाप्रभु जगन्नाथ, भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा की पूजा अर्चना करने राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहुंचे। इस दौरान राज्यपाल और सीएम ने महाप्रभु जगन्नाथ के दर्शन और पूजा अर्चना कर देश एवं राज्य की खुशहाली, सुख समृद्धि, शांति और प्रगति की कामना करते हुए राज्यवासियों को रथ यात्रा की शुभकामनाएं दी। दूसरी ओर चाईबासा में पूर्व सीएम मधु कोड़ा अन्य श्रद्धालुओं की तरह जयघोष करते दिखे।
टाटा स्टील में 18 ट्रांसजेंडर को मिली नियुक्ति। टाटा स्टील ने एक बार फिर 18 ट्रांसजेंडर की बहाली की है। इससे पूर्व 15 ट्रांसजेंडर को ट्रेनिंग के बाद नियुक्त किया गया। वर्ष 2021 से शुरू हुई ट्रांसजेंडर की बहाली की प्रक्रिया के तहत अब तक करीब 100 ट्रांसजेंडर को कंपनी में नियुक्त किया गया है। इसकी शुरुआत टाटा स्टील ने वेस्ट बोकारो से शुरुआत की। अब तक कंपनी ने उड़ीसा के कलिंगा नगर के अलावा वेस्ट बोकारो और जमशेदपुर में इनकी नियुक्ति की है। बता दें, इससे पहले कंपनी ने जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग की नियुक्ति के लिए ट्रांसजेंडर से भी आवेदन मांगी थी। जेएसएससी सीजीएल 21 अगस्त को होगी परीक्षा। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के बावन हज़ार पाँच सौ छत्तीस आवेदनों को रद्द कर दिया गया है। जेएसएससी की ओर से इसके लिए कई वजह बताए गए हैं। आयोग ने आवेदन रद्द करने संबंधी सूचना में कहा है कि आवेदन में हुई गड़बड़ियों को लेकर उम्मीदवारों को पहले भी सूचित किया गया था। तमाम सूचनाओं के बाद आवेदन रद्द करने का निर्णय लिया गया है। बता दें, आवेदन रद्द करने संबंधी नोटिफिकेशन में Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने कहा है कि यह परीक्षा 21 अगस्त को ली जाएगी। इसके लिए राज्य के विभिन्न जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। जमशेदपुर में एनीमिया अभियान की शुरुआत। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर के सुंदरनगर स्थित कस्तूरबा विद्यालय से जिले में एनीमिया मुक्त भारत कार्यक्रम की शुरुआत हुई। इस अभियान के पहले दिन शुक्रवार को करीब 600 स्कूली बच्चों को आयरन की गोली दी गई। इसकी शुरुआत civil surgeon doctor Jujhar Manjhi, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी, जिला शिक्षा विभाग के पदाधिकारी, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी डॉक्टर लक्ष्मी कुमारी ने बच्चों को आयरन की गोली खिलाकर किया। ग्रामीणों ने पलामू एसपी आवास को घेरा। चैनपुर थाना क्षेत्र के ग्राम किन्नी खुटार के ग्रामीणों ने पलामू एसपी के आवास का घेराव किया। वे अपने ऊपर किए गए झूठे मुकदमे के विरोध में घेराव किया। बता दें, बड़ी संख्या में ग्रामीणों ने अपनी बात एसपी तक पहुंचाई। ग्रामीणों ने एसपी चंदन कुमार सिन्हा से इस झूठे मुकदमे की जांच कराने का आग्रह किया है। इस संबंध में ग्रामीणों ने बताया कि चैनपुर थाना क्षेत्र के ग्राम मऊगावा किन्नी खुटार निवासी अखिलानंद दुबे के घर 8 जून को रात एक बजे अचानक आग लग गई थी। आगजनी की घटना के बाद दुबे की पत्नी सुशीला कुंवर ने चैनपुर थाना में झूठा मुकदमा दर्ज कराया है। Jharkhand में शिक्षक प्रशिक्षकों की होगी नियुक्ति। Jharkhand के प्रत्येक जिले में संचालित जिला शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों में 132 शिक्षक प्रशिक्षकों की नियुक्ति होगी। नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा किया जाएगा।
इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने अनुशंसा आयोग को भेज दी है। राज्य में संचालित डायटों में पहली बार शिक्षक प्रशिक्षकों की नियुक्ति हो रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने हाल ही में इस पद के लिए अलग कैलेंडर बनाया है। इससे पहले इस संस्थानों में प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, शिक्षा सेवा के अन्य पदाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति कर काम चलाया जाता था। कांग्रेस ने दिया जिसका साथ हो गया साफ, भानु प्रताप। Jharkhand भाजपा के नेता और पूर्व मंत्री भानु प्रताप शाही ने महाराष्ट्र की घटना पर एक ट्वीट किया है। इसमें लिखा है, बस के पीछे पहले लिखा हुआ रहता था, लटकले बेटा तो गैले बेटा। अब कांग्रेस के साथ रहने वालों को भी वही हाल हो गया है। यह टिप्पणी उन्होंने महाराष्ट्र में शिवसेना और कांग्रेस के संबंधों पर की है। बता दें, भाजपा नेता भानु प्रताप शाही का मानना है कि कांग्रेस के साथ जो भी पार्टी रहती है या जिस पार्टी के साथ कांग्रेस रहती है उसका बुरा होता है। विधानसभा में लाएंगे मेडिकल प्रोटेक्शन बिल। Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि राज्य सरकार चिकित्सकों एवं पारा मेडिकल कर्मियों की सुरक्षा के लिए मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने को लेकर गंभीर है। इसे लेकर शीघ्र दोबारा प्रस्ताव कैबिनेट में लाया जाएगा। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद विधेयक Jharkhand विधानसभा में लाया जाएगा। मंत्री बन्ना गुप्ता शुक्रवार को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस के अवसर पर प्रोजेक्ट भवन रांची में चिकित्सकों के सम्मान समारोह को संबोधित कर रहे थे। Jharkhand के 100 गांव बनेंगे एग्री स्मार्ट विलेज। Jharkhand सरकार ने राज्य के 100 गांवों को एग्री स्मार्ट विलेज के रूप में विकसित करने की घोषणा की है। राज्य के बत्तीस हजार से अधिक गांव के परिक्षेत्र में यह आंकड़ा काफ़ी छोटा दिखता है, लेकिन एग्री स्मार्ट गांव की सार्थक पहल की अनदेखी नहीं की जा सकती। बता दें, स्मार्ट गांव का खाका कैसे बुना जाएगा यह अभी बहुत स्पष्ट नहीं है, लेकिन जैसे कि नाम से ही जाहिर है कि इन गांवों को आदर्श गांव के रूप में विकसित किया जाएगा। गांवों की आधारभूत संरचना का विकास कर सभी सरकारी योजनाओं का लाभ किसानों को उपलब्ध कराया जाएगा। संत जेवियर के 48 विद्यार्थियों के दल रांची के लिए रवाना। सुबह छः बजे सिक्किम से सिलीगुड़ी के रास्ते सेंट जेवियर के विद्यार्थी रांची के लिए रवाना हो गए। सिलीगुड़ी पहुंचने के बाद अढ़ाई बजे बस से शैक्षणिक भ्रमण पर गए दल को रांची के लिए रवाना किया गया। हालांकि इस छियासठ में से 48 विद्यार्थियों को ही मेडिकल टेस्ट के बाद जाने की अनुमति मिल पाई है। बाकी एकांत दिनों में पूरी तरह से स्वस्थ होने के बाद सिक्किम से रांची के लिए रवाना होंगे। बोकारो रांची चतरा में महंगी बिक रही शराब, सरकार ने छह को भेजा जेल। Jharkhand में कुछ ही शराब दुकानों में डिजिटल भुगतान की सुविधा बहाल हो सकी है। नतीजा यह है कि यहां डिजिटल भुगतान की सुविधा नहीं है, वहां शराब की बिक्री में मनमानी वसूली जा रही।
कई दुकानों ने तो रेट चार्ज भी डिस्प्ले नहीं किया है, जिसे करना अनिवार्य है। ऐसी दुकानों में एमआरपी से ऊंची कीमत पर शराब की बिक्री हो रही है। इसकी शिकायतें उत्पाद विभाग तक भी पहुंची है। बता दें, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग शुक्रवार को जून में हुई बिक्री और आय राजस्व का रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत कर सकता है। Jharkhand में कोर्ट फीस में 10 गुना तक की बढ़ोतरी। रांची के लोगों को अब दीवानी एवं फौजदारी केस करने और लड़ने में अब पहले से काफ़ी अधिक जेब पर बोझ पड़ेगा। बता दें, सस्ता न्याय अब महंगा हो गया है। Jharkhand हाई कोर्ट के वकालतनामा पर अब पचास रुपये की कोर्ट फीस चिपकाया जाएगा। बता दें, वर्तमान में यह पाँच रुपये की ही है, यानी दस गुना तक बढ़ोतरी की गई है। इस तरह राज्य की निचली अदालतों में वकालतनामा पर कोर्ट फीस पाँच से बढ़ाकर तीस रुपये कर दी गई है। निचली अदालतों के शपथ पत्र पाँच रुपये की जगह बीस एवं हाई कोर्ट में यह तीस रुपये हो गया है। कृषक मित्रों का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन जारी। Jharkhand प्रदेश कृषक मित्र महासंघ के तत्वावधान में कृषक मित्रों का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन बुधवार को नौवें दिन भी जारी रहा। धरना में रांची, गिरिडीह, कोडरमा और पूर्वी सिंहभूम के कृषक मित्रों ने भाग लिया है। बता दें, अपने मानदेय की मांग को लेकर कृषक मित्र कृषि मंत्री बादल के Ranchi हिनू स्थित सरकारी आवास पर पिछले नौ दिनों से धरना और प्रदर्शन कर रहे हैं। Jharkhand प्रदेश कृषक मित्र महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष शशि कुमार भगत ने धरना स्थल पर उपस्थित कृषक मित्रों से आह्वान किया है कि इस बार की लड़ाई आर पार की होगी। नई शराब नीति से बढ़ा उत्पाद 180 करोड़ जून में आए। राज्य में उत्पाद विभाग की नई नीति लागू होने के बाद राजस्व में बढ़ोतरी हुई है। उत्पाद विभाग के सचिव ने दावा किया है कि जून 2022 में नई शराब नीति के लागू होने के दूसरे माह में 180 करोड़ का राजस्व आया है। एक मई 2022 से नई उत्पाद नीति लागू हुई थी। पहले माह में एक सौ अट्ठासी करोड़ राजस्व का दावा उत्पाद विभाग ने किया है। वहीं विभाग के द्वारा बताया गया कि एमआरपी से अधिक कीमत पर शराब की बिक्री को लेकर लगातार कार्रवाई की जा रही है। एमआरपी से अधिक कीमत पर बिक्री और अन्य अनियमितताओं की शिकायत आने की वजह से प्लेसमेंट एजेंसी के द्वारा 140 कर्मियों को टर्मिनेट कर दिया गया है। विधायक सरजू राय के खिलाफ स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मानहानि मामले में लिया संज्ञान। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा निर्दलीय विधायक सरजू राय के खिलाफ दायर मानहानि के मामले में चाईबासा की विशेष सांसद विधायक अदालत ने गुरुवार को संज्ञान लिया। सरजू राय द्वारा Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के खिलाफ कोविड नाइन्टीन फंड के दुरुपयोग के आरोप लगाए गए थे। इसके बाद गुप्ता ने राय के खिलाफ मानहानि का मामला दर्ज कराया था।
भ्रष्टाचार के खिलाफ Jharkhand में एक और हुल की आवश्यकता। भ्रष्टाचार के खिलाफ Jharkhand में एक और हुल की आवश्यकता है। यह बात आदर्श आचार संहिता उल्लंघन मामले में कोर्ट में पेशी पर पहुँचे गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान शुक्रवार को कही। ईडी की कार्रवाई पर सांसद ने कहा कि ईडी की कार्रवाई उच्च न्यायालय में विचाराधीन है। मंगलवार को सुनवाई हुई। न्यायालय जो फैसला करेगी जनता के हित में होगा। बीएसएनएल में तीन हजार नए बीटीएस टावर से दूर होगी कॉल ड्रॉप की समस्या। Ranchi जिले में कॉल ड्रॉप की समस्या ने मोबाइल उपभोक्ताओं की परेशानी बढ़ा दी है। मोबाइल पर बात करते करते अक्सर डिस्कनेक्ट हो जाता है। यही नहीं, शहर से महज 10 से 15 किलोमीटर की दूर पर ही नेटवर्क का टावर गायब रहने की शिकायत भी लगातार सामने आ रही है। लेकिन इन समस्याओं को दूर करने की दिशा में बीएसएनएल व अन्य निजी मोबाइल ऑपरेटर कुछ खास कवायद नहीं कर रहे, जिससे मोबाइल उपभोक्ताओं को कॉल ड्रॉप की परेशानी से सिर दर्द बढ़ा दिया है। बता दें, पिछले कुछ दिनों से हरमू रोड एरिया के कुछ लोगों की शिकायत थी कि उनके इलाके में बीएसएनएल और जियो नेटवर्क पूरी तरह से गायब है। Jharkhand में उद्यमिता विकास पखवाड़ा शुरू। आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत ग्रामीण उद्यमिता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य के सभी जिलों में एक से पंद्रह जुलाई तक उद्यमिता विकास पखवाड़ा का आयोजन किया जा रहा है। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम का उद्घाटन केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव एन एन सिन्हा ने ऑनलाइन माध्यम से किया। धन्यवाद।